हाई फ्रेंट्स और वेलकम टो एंसी आटी जोन और आज हम सिल और आज हम सिल दा यूनिट आप लाइप के पार्ट 6 में राइबोजम और इंग्लिजन बडी के बारे में पढ़ेंगे तो प्रोकेरियोटिक राइबोजम राइबोजम क्या होगा प्रोकेरियोटिक राइबोजम साइट फ्रों प्रोटीन सिंथेसिस प्रोकेरियोटिक राइबोजम एक साइट है जो प्रोकेरियोटिक सेल के लिए प्रोटीन का सिंथेसिस करेगा राइबोजयम का साइज क्या होगा प्रोकरियाटिक राइबोजयम 15Nm to 20Nm साइज का होगा और 2-7 जहीं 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 बनाँ होता है 50S ृर 30S से यहं ऑरalog 50S जहीं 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 जहींड़ींज से मिलके बनाँ होता है chain called poly ribosome और polysome कुछ RNA, कुछ ribosome single mRNA chain के फर्मे एटेच होते हैं और क्या फर्म करते हैं poly ribosome और polysome ribosome और polysome translate mRNA into protein polysome के ribosome mRNA को translate करके mRNA को translate करके protein का synthesis करते हैं reserve material in prokaryotic cells stored in cytoplasm inclusion bodies prokaryotic reserve material prokaryotic cells के cytoplasm stored होते हैं उसे हम inclusion body कहते हैं inclusion body not bounded by any membrane life free in the surface cytoplasm inclusion body किसी membrane से bounded नहीं होते हैं बंदे हुए नहीं होते हैं और cytoplasm में free लाई करेंगे example क्या होगा inclusion bodies का phosphate granules xynophagene granules and glycogen granules gas vacuels found in blue green algae purple green algae and photosynthesis bacteria gas vacuels gas vacuels किस किस में पाए जाएंगे blue green algae purple green algae और photosynthesis bacteria में पाए जाएंगे तो friends इस video lecture में हमने ribosome and inclusion bodies के बारें पढ़ा और next video lecture में हम युक केरियोटिक सिल को स्ट्राट करेंगे तो हमारे आगयाने वीडियोज को देखने के लिए NCRT zone से जुरे रहे और प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारे हर वीडियो की जानकारी आपको मिल सके और अपने दोस्तों से भी और थैंक्स वर वाचिंग